Hey everyone, welcome back to my channel, my name is Shipra Tiwari and I am the biology educator of the NEET UG category I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, बहुती बढ़िया होंगे, बहुती शानदार होंगे, बहुती जबर जस्तों जिन्दाबाद होंगे सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी है, आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिपरा माम की जबानी बच्छो हाँ वीडियो आने में थोड़ा सा लेट हो गया, माम की विशिस का शायद आप इंतजार कर रहे थे और अगर नई भी कर रहे हैं तो भी माम विशिस तो देगी ही देगी आप सभी को सभी को हापी चिल्रंस डे आपको बाल दिवस की हार्दिक शुपकामना है ये दिन आपके लिए नए अपॉर्चुनिटीज ले के आए, ये दिन आपको ये सिखाए कि आपको और कितनी मेहनत करना भागी है बचो ये चिल्रंस डे सिर्फ आपके लिए स्पेशल नहीं होता है, ये हर एक उन टीचरों के लिए बहुत स्पेशल होता है जो आपको पढ़ाते हैं, हम आपसे फिजिकली मिल नहीं पाते हैं, ये एक बहुत बड़ी दुविधा एक ऑनलाइन एजुकेटर के लिए होती है और वो दुविधाएं जो होती हैं, वो हमेशा मैं अपनी लाइफ में डे बाइडे फेस करती हूँ जिन भी बच्चों को मैं पढ़ाती हूँ, चाहे वो 9th के हैं, चाहे वो 10th के हैं, चाहे 11th, 12th ये नीट के हैं जब मैं उनसे मिल नहीं पाती, और जब वो अपनी परिशानी मुझे टेलीग्राम में बताते हैं, या वो मुझे अपने परिशानी कमेंट सेक्शन में बताते हैं, कि वो उनके क्वेशन नहीं हो रहे हैं, और ये नहीं हो रहा है, अब तयार ही नहीं हो रही है तो मैं मनी मन और दिल से बहुत ज़ादा परिशान हो जाती हूँ कि इनके लिए मैं क्या नहीं कर दूँ पर बात यह है कि मैं तो हूँ एक ही तो जितना मेरे से maximum हो सकता है उतना try मैं हमेशा करती हूँ कि हर एक बच्चे के लिए एक अच्छा सा काम करके दू ताकि उसके लिए उसका future secure कर सकू और वो अपने लिए अपना future खुद से भी secure कर सके हर एक व्यक्ति हर एक बच्चा अपने लिए एक full army है बच्चों उससे किसी की ज़रुरत कभी नहीं होती है बस उसके अंदर अपने मन के लिए एक दिया जलाने की ज़रुत होती हो जाएगा मन में एक विश्वास रखिए नवेंबर आ चुका है definitely जो भी क्लास के बच्चे है time to need उन सब के examination आने वाले हैं आप final countdown की ओर बढ़ रहे हैं final countdown होने से पहले आपकी तयारी भरसक और 100% हो जाए इस बात का मैं हमेशा make sure करना चाहूंगी और यह भी make sure करना चाहूंगी कि आप मुझे बताएं कि आपकी तयारी कहां तक पहुटी comment section में आप मुझे ज़रूर बताना कि आपने क्या क्या preparation कर ली है need वाले need की बताएं 12 वाले 12 की बताएं 11 वाले 11 की बताएं 9 10 वाले 9 10 की बताएं मैं सब की तयारियों को बहुत ही seriously लेती हूँ और उनके comments भी बहुत ही seriously पढ़ती हूँ हर एक बच्चा जो मेरे videos में comment करता है मैं उनके comments को तो literally बहुत serious लेती हूँ और उनके लिए फिर मैं वो सारी चीज़े करने की कोशिश करती हूँ कि उनका examination बहुत अच्छा हो जाए हमारा जो जीवन है वो एक विद्यारती जीवन है और विद्यारती जीवन का सिर्फ एक ही लक्ष और object और target होना चाहिए कि वो अपने लिए और साथ में अपने माबाप के लिए कुछ पर आधा रास्ता आने तक आपने अगर कुछ भी नहीं किया है तो अभी भी आधा रास्ता मेरे प्यारे बच्छों बाकी है चलना शुरू करिए क्योंकि जिस दिन से आप शुरुआत कर देंगे उस दिन से आप अपनी जंग को जीतना शुरू कर देंगे और जिस दिन से आप अपनी जंग को जीतना शुरू कर देंगे उस दिन से ये एश्योर हो जाएगा को एक दिन डेफिनेटली आप अपनी जंग जीत जाएंगे तो क्या आप अपनी इस examination की जंग को जीतना चाहते हैं तो आज इस 14th of November से आपको अपने मन के अंदर ये decide करना है और पढ़ाई कर देना बहुत शरूरी है और शुरू कर देना चाहिए हमेशा as a educator मैंने आप लोगों से बहुत कुछ सीखा है कुछ ऐसे बच्चे हैं जो बहुत मेहनत करते हैं जिनसे मैंने ये सीखा कि भाई as a teacher आपको इनसे जादा मेहनत करनी चाहिए बहुत चारे बच्चों के प्यारे प्यारे doubt solve करने के दौरान मैंने भी बहुत पढ़ाई की जिससे मैं का भी enhancement बहुत जादा हुआ बहुत चारे बच्चे जो नहीं पढ़े उनको मैंने रास्ता दिखाया जिससे मुझे ये भी पता चला कि हर बच्चे की mental level एक जैसा नहीं होता आप सभी की वज़े से मैं हूँ और मैं चाहूँगी कि आप सभी हमेशे मेरे साथ रहिए आप सभी का साथ मैं दूँगी अगर मैंने आपको पढ़ाना शुरू किया है तो मैं आपको लास्ट तक पढ़ाती रहूंगी यही मेरा कर में और यही मेरा धर में आप सभी को बाल दिवक्स की हार्दी शुब कामने ये दिन आप सभी का शुब और मंगल में हो इसी कामना के साथ थाइंक यू सो मच बच्चो टेक कियर और बबाए